नमस्कार, कैसे हैं आप? सोनिया गांधी कई सालों से किसी भी सार्वजनिक बैठक में नहीं जाती। congress पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष होते हुए भी 2019 के लोकसभा चुनाव में उन्होंने प्रचार नहीं किया। delhi में रहकर के delhi विधानसभा के लिए कोई प्रचार नहीं किया। हरियाणा के विधानसभा में भी सोनिया प्रचार करने नहीं निकली। यहां तक कि 15 अगस्त और 26 जनवरी में congress मुख्यालय, जो सोनिया के सरकारी निवास 10 जनपद के ठीक बगल में है, झंडा तोलन करने भी नहीं आती थी। सोनिया को बीमार बताया जाता था और ये सब इसलिए क्योंकि सालों सोनिया बीमारी के नाम पर विदेश यात्रा पर होती थी। देश कभी जान ही नहीं पाया कि congress पार्टी के सबसे कद्दावर नेता को आखिर कौन सी बीमारी है जिसका भारत में कोई इलाज नहीं है। यदि वो कभी भर्ती भी हुई तो अपने सरकारी अस्पताल गंगाराम में। वो सोनिया गांधी एकाएक बेंगलुरु जा रही हैं। 17-18 जुलाई को उन्हीं के नाम पर डिनर पार्टी का आयोजन किया गया है। पटना में बैठक के बाद सोनिया ने आखिर ऐसा निर्णय क्यों लिया? यह बैठक पहले शिमला में होने की बात कही गई। congress आराम पसंद पार्टी है, अंग्रेजों की राह पर चलने वाली। शिमला एक समय भारत की गर्मी की राजधानी हुआ करती थी। उमस अभी ज्यादा है नेशनल कैपिटल में भी, पूरे देश में। शिमला में सुकून था। शिमला में ही सोनिया आराम कर रही थी, स्वास्थ्य लाभ ले रही थी, तो हुआ कि वहीं पर बैठक करा जाए कि मैडम स्वास्थ्य लाभ भी लेती रहेंगी। लेकिन एकाएक ये तय हुआ कि शिमला में नहीं, ये बेंगलुरु में किया जाए, क्योंकि बेंगलुरु में congress की नई-नई सरकार आई है और bjp से छीन कर आई है, उसका इंपैक्ट होगा। अब की बार सवाल यह है कि सोनिया गांधी क्यों इस बैठक में शामिल होना चाह रही है और सोनिया की डिनर पार्टी के नाम से इस बैठक को क्यों फैलाया जा रहा है। दरअसल सोनिया को समझ में आया कि rahul gandhi को लेकर के ना सिर्फ पार्टी के अंदरूनी मतभेद हैं, बाहर भी। rahul gandhi को congress पार्टी जितना मार्केटिंग करती है उतना ही congress वो मजाक के पात्र बन जाते हैं।
अभी Twitter पे ट्वीट करके यह कहा गया कि राहुल गांधी संसद राहुल गांधी के बिना कैसे चलेगा, क्योंकि राहुल अब सजायाफ्ता अपराधी हैं, दो साल की सजा है, यदि सजा काट भी लेंगे तो अगले छह साल मतलब कुल आठ साल वो लोकसभा विधानसभा कोई चुनाव नहीं लड़ पाएंगे। राहुल सजा काटेंगे नहीं, सुप्रीम कोर्ट जाएंगे नहीं। सुप्रीम कोर्ट यदि गए तब परेशानी में पड़ सकते हैं, कहीं यदि दो साल की सजा एक साल हो गई तो चुनाव तो लड़ पाएंगे, लेकिन पहले जेल की सजा भुगतनी पड़ेगी, इसलिए वो सुप्रीम कोर्ट नहीं जा रहे। अब राहुल के साथ पार्टी में भी विद्रोह है और राहुल जब होते हैं सोनिया के छत्र छाया के बिना तो मजाक के पात्र हो जाते हैं। पटना में याद होगा आपको, laluprasadyadav ने इतने गंभीर बैठक को मजाक बना दिया और कह दिया ब्याह क्यों नहीं कर लेते हैं। याद है आपको? सुनिए जरा लालू यादव को।
बात तो हम लोग का सलाह माने नहीं, बियाह नहीं किए, आप शादी कर लेना चाहिए था। और अभी भी समय गया बीता नहीं है, शादी करिए और हम लोग बाराती चलें। और <laughs> शादी करिए, बात मानिए। आपके मम्मी, मम्मी हमको बोलते थे, हाँ हम हाँ तो एकदम पक्का करना पड़ेगा। मम्मी आपकी बोलती थी कि आप हमारा बात नहीं मानता, शादी करवाइए आप लोग। अच्छा। जी।
इसमें लालू ने दो चाल चली। नीतीश कुमार जो बहुत उठल्ले बन रहे थे कि हम संयोजक हैं, हम नेता हैं, हमने आयोजन किया, उससे जमीन खींच ली कि नेता तुम नहीं हो, दूल्हा तो राहुल गांधी है। MEDIA ने यह खबर चलाई कि राहुल लालू ने दूल्हा तय कर दिया, लेकिन लालू ने यहां एक तीर से कई निशाने साधे। न सिर्फ नीतीश का जमीन साफ कर दिया बल्कि राहुल गांधी को बउआ बना दिया। बिहार यूपी में बउआ मतलब बच्चा होता है, शादी कर लो, तुम्हारी मम्मी ऐसा कहती है। अब सोचिए जिस व्यक्ति को देश के प्रधानमंत्री के रूप में प्रोजेक्ट किया जा रहा है उसे लालू यादव ने बच्चा बना दिया। अरे ब्याह कर लो, बिना ब्याह के कैसे रहोगे। सोनिया को समझ में आया कि उनकी अनुपस्थिति में ये मजाक लालू ने किया वो भारी पड़ गया। दरअसल यहां पर लालू ने राहुल गांधी से वो बदला भी ले लिया जो अध्यादेश फाड़ करके राहुल गांधी ने लालू यादव की जेल की राह तय कर दी थी। दो हज़ार तेरह की वह घटना प्रेस क्लब ऑफ इंडिया में राहुल गांधी ने प्रेस कर कॉन्फ्रेंस करके वह अध्यादेश को फाड़ दिया जो भारत सरकार का था, और राहुल गांधी की कोई हैसियत नहीं थी, न राहुल congress अध्यक्ष थे, न सरकार में प्रधानमंत्री या कोई मंत्री थे। फिर राहुल ने ये काम किया, इससे लालू की जेल तय हो गई थी। माना जा रहा है राहुल से लालू ने यह भी बदला ले लिया।
यदि सोनिया पटना के बैठक में होती तो क्या लालू ये अश्लील हरकत करते, ये मूर्खतापूर्ण हरकत, शरारतपूर्ण हरकत करते? सोनिया इसीलिए उसी राहुल गांधी के कवच बन करके जा रही है। दरअसल सोनिया की पूरी राजनीति राहुल गांधी को केंद्र में सत्ता तक पहुंचाने की है और हर बार राहुल हताश करते हैं। शरद पवार की पार्टी कहते हैं राहुल गांधी के लिए टूट गई। प्रफुल्ल पटेल और अजित पवार ने यह कह दिया कि राहुल को अगुवाई करके शरद पवार राहुल की अगुवाई कैसे स्वीकार कर सकते हैं? शरद पवार उस बैठक में हों और राहुल गांधी नेता कैसे हो सकते हैं? इस बहाने से पवार को पस्त कर दिया उनके भतीजे और उनके चेलों ने। सोनिया गांधी को लगता है कि यदि वो होंगे, यदि उनके साथ congress पार्टी की अगुवाई वो करेंगे तो कोई उनके बेटे का बहाना नहीं बनाएगा। बहुत सारी पार्टी जो राहुल गांधी के खिलाफ एक तरह से आती है, उन सबको सोनिया साध पाएंगी, राहुल के ऊपर हमले से बचा पाएंगी, राहुल को सुरक्षा कवच की तरह से वो रख पाएंगी, जिस तरह से कुछ जल प्राणी को रखा जाता है। दरअसल congress अपना बढ़ता कुनबा दिखा करके सोनिया की ताकत दिखाना चाह रही है और सोनिया के साथ लेकर congress का फायदा यह है कि राहुल के साथ पूरा विपक्ष उसकी अगुवाई स्वीकार नहीं करना चाहता। ममता बनर्जी को राहुल स्वीकार नहीं है। भले ही ममता बनर्जी उस बैठक में कान में राहुल को फुसफुसाने के लिए आए थे, इसलिए क्योंकि सीताराम येचुरी उन्हें बर्दाश्त नहीं। अब ये सीताराम येचुरी जब भाषण देने आए तो ममता बैठक से चली गई। उससे पहले बहुत सारे ऐसे नेता हैं जो राहुल गांधी को अपना नेता मानने को तैयार नहीं है। congress को यह लगा कि यही वजह है कि नीतीश पटना में बाजी मार रहे थे। अब कोई दूसरा इस, इस तरह की बैठक करे विपक्ष की एका की तो congress कैसे स्वीकार करे। इसीलिए congress ने तय किया कि राहुल के सुरक्षा कवच में अभी, राहुल को अभी सोनिया के सुरक्षा कवच में होने की जरूरत है। अब कब तक राहुल सोनिया के सुरक्षा कवच में रहेंगे? बीमार सोनिया कब तक अपने बेटे के लिए सुरक्षा कवच बनती रहेगी और देश इसे देखता रहेगा। कमाल की बात है, इसी राहुल गांधी को देश के सामने प्रधानमंत्री प्रोजेक्ट कर रही है congress और ये कह रही है कि ये संसद राहुल के बिना कैसे हो सकता है। न congress राहुल को सजा से मुक्ति दिलाने, दिलाना चाह रही है और ना राहुल पर भरोसा करना चाह रही है। इसीलिए सोनिया को कवच बनाकर पेश करना चाह रही है। सोनिया तो खुद चुनाव भी लड़ने के मूड में अब नहीं है, शरीर और स्वास्थ्य इनकी इजाजत नहीं देता। अब सोनिया की अगुवाई में congress अपनी ताकत तो दिखा पाएगी, लेकिन राहुल को कितना सुरक्षा दे पाएगी, कितना ताकतवर बना पाएगी, ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इस बैठक के बाद यही तय होना है। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद।